Hello friend, welcome to study with Saudagar. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पाइथागोरस प्रमेय के बारे में जानेंगे तथा पाइथागोरस प्रमेय से बनने वाले सवाल को देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है। तो पाइथागोरस प्रमेय जो समकोण त्रिभुज होता है उसके लिए होता है। तो इसमें क्या होता है कि जो समकोण त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा यानी कर्ण, कर्ण का स्क्वायर जो होता है वो अन्य दो भुजा यानी लंब और आधार के स्क्वायर के बराबर होता है। यानी कर्ण का स्क्वायर जो होगा, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। यही है पाइथागोरस प्रमेय। इस पर सवाल आपको देगा, सवाल कैसे देगा, तो यदि कह देगा कि यहाँ पर लंब अगर आपको चार सेंटीमीटर है और साथ ही साथ आधार यदि आपको तीन सेंटीमीटर है तो कर्ण का मान ज्ञात करें। क्या ज्ञात करना है? कर्ण का मान। तो हम लोग लिखते हैं पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ये होता है पाइथागोरस प्रमेय से। अब हम लोग क्या करते हैं, कर्ण का स्क्वायर ही हमको निकालना है तो लिखेंगे कर्ण का स्क्वायर, लंब कितना है चार, तो लिखेंगे चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर। तो ये जब निकालेंगे तो हो जाएगा चार चौक सोलह प्लस तीन तिया नौ। इसको क्या करेंगे, योग करेंगे तो पच्चीस आ गया। कर्ण का स्क्वायर पच्चीस आया तो इस स्क्वायर को इधर भेजेंगे तो हम लोग लिख सकते हैं कर्ण बराबर रूट अंडर पच्चीस, क्योंकि स्क्वायर इधर आता है तो रूट में चढ़ जाता है, इसलिए ये हो जाएगा, इसका मान आ जाएगा पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है पाँच, इसलिए इसमें क्या लगा देंगे सेंटीमीटर। इस तरह ये पाइथागोरस प्रमेय से आपको सवाल पूछ सकता है। और साथ ही साथ इसमें कभी-कभी क्या होगा, आपको कर्ण दे देगा, उसके बाद लंब भी देगा, आधार पूछेगा। जैसा इसी प्रश्न में हम लोग देख लेते हैं, जैसे क्वेश्चन बोल दिया है कि यदि कर्ण बराबर, यदि कर्ण बराबर तेरह सेंटीमीटर तथा लंब है कितना बारह सेंटीमीटर, तो आधार कितना होगा, तो आधार कितना होगा। ऐसा जब क्वेश्चन रहेगा तब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सेम इसी प्रकार करेंगे जैसा कि यहाँ पर सूत्र लिखा गया है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। यही सूत्र को हम यहाँ पर लिखेंगे। तो हम लोग लिख लेते हैं सूत्र, लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय से होता है कर्ण का स्क्वायर कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ठीक, अब यहाँ पर क्या करना है, कर्ण कितना है तेरह, तो हम लोग लिखेंगे तेरह सेंटीमीटर का स्क्वायर, वही तेरह का स्क्वायर बराबर लंब कितना है बारह, तो लिखेंगे बारह का स्क्वायर प्लस आधार नहीं मालूम है, आधार का स्क्वायर। अब देखिए इसको जब स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा तेरह का जब स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा एक सौ उनहत्तर, और बारह का जब करेंगे तो एक सौ चौवालीस प्लस आधार का स्क्वायर, तो हम लोग लिख देते हैं आधार का स्क्वायर। अब देखिए एक सौ उनहत्तर इधर है, ये एक सौ चौवालीस इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, क्या हो जाएगा माइनस एक सौ चौवालीस बराबर आधार का स्क्वायर। ठीक, अब इसको जब घटाएंगे तो देखिए नौ में चार गया पाँच और छः में चार गया दो, यानी पच्चीस आ गया, तो पच्चीस बराबर हो गया आधार का स्क्वायर। और हम लोग इस स्क्वायर को हटाएंगे तो इधर रूट चढ़ जाएगा, तो इधर हो जाएगा रूट अंडर पच्चीस, क्या हो जाएगा रूट अंडर पच्चीस बराबर आधार हो गया। इसलिए रूट पच्चीस का मान कितना होगा पाँच, पाँच सेंटीमीटर बराबर आधार, यानी आधार का मान जो होगा आधार बराबर हमें कितना आ गया पाँच सेंटीमीटर। इस तरह इस पाइथागोरस प्रमेय से आपको सवाल रह सकता है। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को शेयर करें, साथ ही साथ इस चैनल पर यदि नए हैं तो इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।